स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Technical Dilshad में। गाइज इस video में आपको बताऊंगा mp board का result kaise check करें। class 10 class 12 का result आप आसानी से अपने मोबाइल में अब चेक कर सकते हैं, क्योंकि mp board का result जारी हो चुका है और आप अपने मोबाइल से mp board का result कैसे चेक करते हैं ये हम इस video में जानने वाले हैं। सबसे पहले तो आपको अपने ब्राउज़र में आना है। अपने ब्राउज़र में आने के बाद आपको यहाँ पर सर्च करना है एग्ज़ाम सरकारी रिजल्ट इन्फो। आप यहाँ पर जैसे ही एग्ज़ाम सरकारी रिजल्ट इन्फो सर्च करेंगे, E X A M exam space S A R K A R I सरकारी space R E S U L T result space I N F O info, ये आपको गूगल में सर्च करना है एग्ज़ाम सरकारी रिजल्ट इन्फो। ये सर्च करने के बाद आपको हल्का सा नीचे करना है। उसके बाद आपके सामने ये साइड आ जाएगी एग्ज़ाम सरकारी रिजल्ट इन्फो। आपको इस साइड को ओपन कर लेना है। अब ये साइड आपके सामने कुछ इस तरह से ओपन हो चुकी है। आपको नीचे स्क्रॉल करना है। आप यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर आपको ढूंढना है mp board result. आपको mp board result नीचे मिलेगा। आपको बस नीचे स्क्रॉल करते रहना है जब तक आपको mp board result दिखाई ना दे। तो हम यहाँ पर अभी नीचे स्क्रॉल कर रहे हैं। अब आप देख सकते हैं mp board 10 12 result 2024। आपको यहाँ पर एक बार अब टच करना है। अब आपके सामने ये पेज आ जाएगा। अब आपको यहाँ पर सबसे नीचे स्क्रॉल करना है। आपको स्क्रॉल करते जाना है, करते जाना है। बाद में आपको सबसे लास्ट में दो लिंक दिए गए हैं। class 10 के लिए आप यहाँ पर टच कर सकते हैं और class 12 के लिए आप यहाँ पर टच कर सकते हैं। जैसे कि अगर हम class 10 का result देखना चाहते हैं तो हम यहाँ पर क्लिक here पर टच करेंगे। उसके बाद हमारे सामने अगला पेज आ चुका है। हम यहाँ पर अब नीचे स्क्रॉल करेंगे। पहले की तरह हमें यहाँ पर सबसे नीचे स्क्रॉल करना है। जैसे कि सबसे नीचे हमने स्क्रॉल कर लिया है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं डायरेक्ट इंपोर्ट लिंक। आपको यहाँ पर अब class 10 का लिंक शो हो चुका है। जैसे कि class 10 के दो लिंक हैं, लिंक 1 लिंक 2। मैं यहाँ पर लिंक 1 पर टच करता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये पेज आ चुका है। अब यहाँ पर आपको अपना रोल नंबर डालना है और यहाँ पर आपको अपना एप्लीकेशन नंबर डालना है। एप्लीकेशन नंबर आपके एडमिट कार्ड पर होता है और अगर आपको आपके एडमिट कार्ड पर एप्लीकेशन नंबर ना दिखाई दे तो वहाँ पर आपको क्रमांक संख्या हिंदी में लिखा हुआ दिखाई देगा। जो आपके रिपोर्ट कार्ड में क्रमांक संख्या होता है वही आपका एप्लीकेशन नंबर होता है। वो नंबर आपको यहाँ पर डालना है और सबमिट पर टच करना है। उसके बाद आप class 10 का result check कर सकते हैं। इसी तरह अगर आपको यहाँ पर class 12 का result check करना है तो यहाँ से हम एक बार बैक कर लेते हैं। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं चेक result 12 क्लास। आप यहाँ पर क्लिक here पर टच करेंगे। अब आपके सामने अगला पेज आ जाएगा। आपको सबसे नीचे स्क्रॉल करना है। पहले की तरह हम यहाँ पर सबसे नीचे स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पर अब आप लिंक देख सकते हैं। यहाँ पर अब class 12 पर आपको दोबारा टच करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं class 12 link 1 link 2। हम यहाँ पर लिंक 1 पर टच करते हैं तो हमारे सामने ये पेज आ चुका है। अब हमें यहाँ पर class 12 का result check करने के लिए रोल नंबर डालना है और एप्लीकेशन नंबर डालना है और सबमिट पर टच करना है। उसके बाद हम यहाँ पर class 12 का result भी आसानी से चेक कर सकते हैं। video अगर आपको पसंद आया है तो लाइक जरूर कीजिएगा। मैं मिलता हूँ आपसे अगली इसी तरह की नॉलेजेबल video में। तब तक आप अपना ख्याल रखिएगा और हमारी यह video देखने के लिए आपका तहे दिल से शुक्रिया।